आप देख रहे हैं दखल न्यूज।
नमस्कार, मैं हूँ शेफाली, आप देख रहे हैं दखल न्यूज और हमारे खास कार्यक्रम उड़ान में आपका स्वागत है। आज उड़ान में हम आपको एक नई प्रतिभा से मुलाकात करवाएँगे, एक छोटे से Bal Sahityakar से आपकी मुलाकात करवाएँगे। हर्ष, आपका स्वागत है हमारे स्टूडियो में।
Thank you.
हर्ष, आज के परिवेश में लोग एसएमएस और व्हाट्सएप और फेसबुक पे बिजी रहते हैं और आप साहित्य को आगे बढ़ा रहे हैं, कैसा लग रहा है?
मेरे को बहुत अच्छा लगता है जब मेरी ये पहली कहानी की किताब जब प्रकाशित हुई तो इस कहानी की किताब में मैंने पंद्रह कहानियाँ छोटी छोटी लिखी हैं, जिस पे मैंने जो कि अभी के जैसे लेट लतीफ़, पेड़ ना काटो, स्वच्छता अभियान, ये जो जो अभी मेन अभी जो मुद्दे उठते आ रहे हैं जल संकट पे, उन पे मैंने सब अपनी कहानियाँ लिखी थी। इस
हर्ष, आपने, हमने देखा आपकी किताब को, हर्ष की किताब है ऊँचे सपने देखो। हर्ष की किताब में एक खासियत है कि हर्ष ने वो सारी चीज़ों पर मुद्दा उठाया है जिसको बच्चे आज की डेट में ध्यान ही नहीं देते। हर्ष ने कहा कि देर से सोकर उठना आपकी लेट लतीफ़ी आपको कितना नुकसान पहुंचा देती है, आप पेड़ काटते हैं तो आपके प्रकृति को कितना नुकसान होता है। इन छोटी-छोटी बातों पर जिन पर किसी का ध्यान नहीं जाता, हर्ष ने बहुत ही प्यार से छोटी-छोटी स्टोरीज़ में उनको लिखा है। हर्ष, आपने जो स्टोरीज़ लिखी हैं तो क्या आपके दिमाग में चलता है कि मुझे आज इस विषय पे लिखना है?
मेरे को मतलब मेरे दादाजी सुबह टॉपिक दिया करते थे कि जैसे आज तुम इस पर एक कहानी लिख के दिखाना गर्मियों की छुट्टी में। तो फिर मैं जो अपना जो सराउंडिंग है मैं उसमें सोचता था कि आज मैं किस पे लिखूं। तो जैसे कभी कुछ आया कि जैसे कोई दोस्त का ही ले लिया कि इसने लेट किया था वो काम, तो उस पर मैंने कोई कहानी लिख दी। नहीं तो कुछ भी, भी जैसे कहीं जन जल की परेशानियाँ हो रही हैं, कहीं कुछ भी कोई त्यौहार पे, जैसे गणपति बप्पा मोरिया तो गणपति जी के ऊपर कहानी लिख दी, छोटे छोटे गाँव पे कहानी लिखी है मैंने। तो वही सब जो मतलब अपने सामने जो टॉपिक्स होते हैं उन टॉपिकों पे मैंने कहानी लिखी है।
हर्ष, शुरुआत आपकी कैसे हुई? आप की उम्र क्या थी जब आपने लिखना शुरू किया और आपको कैसे पता चला कि मैं लिख सकता हूँ?
मैंने मतलब मैं मतलब पहले जैसे मैं दूसरे की मैं अपने दादाजी मेरे लिखते हैं तो मैं उनकी कहानी और कविता पढ़ा करता था।
हर्ष, पहले हम आपके दादाजी का इंट्रोडक्शन जानना चाहेंगे। दादाजी कौन है?
मेरे दादाजी का नाम है महेश सक्सेना जी और वो भी मतलब साहित्यकार हैं। उनकी चौदह पंद्रह बाल मतलब बच्चों पे कहानी और कविताओं की बुक प्रकाशित हो चुकी है।
हर्ष के दादाजी महेश सक्सेना जी एक बड़े साहित्यकार हैं और शायद यही खूबी है हर्ष में कि वो खून है जो इनको लिखने पे मजबूर कर देता है। हर्ष, हम आपसे बात कर रहे थे, आपकी शुरुआत कैसे हुई थी?
जी, तो मैं क्या पहले मैं अपने दादाजी की कविता कहानियाँ पढ़ता था, तो उनमें मेरे को जैसे सोचता था जैसे जो भी कविता वो बोलते थे पहले इसको पढ़ो, फिर मैंने बाल भवन और अन्य मंच पे भी वो कविता सुनाई, सब किया। तो उससे मेरे को एक दो दिन धीरे धीरे लगा कि मैं भी शायद कुछ लिखूं। तो मैंने, मैं लिखता तो बहुत त्रुटि हूँ मैं, मतलब मेरी शुद्ध हिंदी नहीं थी। उसके बाद फिर मैंने धीरे धीरे अपना लिखना चालू किया, तो अब <laughs> धीरे धीरे कहानी की अब किताब प्रकाशित हो गई। और
हम हम देखते हैं इस चीज़ को कि बच्चे आजकल इंग्लिश मीडियम में पढ़ते हैं तो उनकी हिंदी जो है वो शुद्ध नहीं हो पाती, वो जो लिखते हैं उसमें बहुत त्रुटियाँ होती हैं, हर्ष की भी होती थी, लेकिन उन त्रुटियों को दूर किया आपके दादाजी ने, अभी भी होती हैं, लेकिन वो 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 सारी चीज़ें आपके दादाजी आपको परफेक्ट करते हैं।
अभी भी होती है। अभी भी कुछ कुछ त्रुटियाँ तो होती हैं। जी। जी, उन्हें अभी भी।
तो कैसे आपने, जैसे मान लीजिए दादाजी ने और आपने डिसाइड किया कि आज जो पेड़ कट रहे हैं हमें उनके बारे में लिखना है, तो जब आप लिखते हो तो आपकी त्रुटियों को कैसे दादाजी समझाते हैं और कैसे उसमें और अच्छे से लिखने का?
जी। मैं क्या पहले रफ़ में लिखता था, तो अभी भी मतलब अभी भी जो कुछ लिखता हूँ तो रफ़ में लिखता हूँ। तो पहले मैं लिखता था, फिर उन्हें दिखाता था, तो पहले तो बहुत डांटते थे कि अरे कैसा लिख दिया, क्या है, गलत हुआ। और उसके बाद फिर जैसे मैं हलंत लगा देता था, कुछ है है हर जगह है लिख देता था, उसको भी वो हटाते थे कि नहीं ऐसे नहीं लिखते। तो उनने मतलब एक तरह से धीरे धीरे उनने मेरे को सिखाया कि अब इसको ऐसा है, इसको यहाँ लिखो, इसको ऐसा लिखो। तब वही लिखते लिखते और देखते देखते अब वो चीज़ें अब मेरे पास इतनी गलतियाँ नहीं होती, अब मैं काफ़ी कुछ सही लिख लेता हूँ।
मतलब हमारा एक छोटा सा बच्चा युवावस्था में आते आते तक एक बड़ा साहित्यकार बनेगा, इसके लिए महेश सक्सेना जी को सलाम है कि उन्होंने इस धरोहर को संभाल के रखा और आगे की पीढ़ी में वो उसको सौंप रहे हैं। महेश सक्सेना जी बहुत बड़े साहित्यकार हैं, आपके दादाजी हैं, आपको लिखना भी सिखा रहे हैं।
जी। जी।
ये जो कहानियाँ हैं, जैसे आपने बताया लेट लतीफ़ी, क्या दिमाग में आया था?
लेट लतीफ़ी तो मेरा एक मतलब एक दोस्त है, उसका एग्ज़ाम था इंदौर में, उसने ड्राइंग के एग्ज़ाम दिया था, तो मतलब एक तरह वो लेट हो गया था पहुँचते पहुँचते, तो बस मैंने उसी का टॉपिक ले लिया और उस पर ही पूरी मैंने कहानी लिख दी कि जो जो उसके साथ हुआ। उसने मेरे को फ़ोन पे बताया था कि भाई ये ये हुआ, मैं लेट हो गया, फिर मैं एग्ज़ाम नहीं दे पाया और डेट फिर डेट भी पोस्टपोन्ड हो गई थी, तो फिर उसने वो सब मेरे को बताया और उसी बारे में मैंने उसमें पूरी एक कहानी फ्रेम कर दी।
तो ये बड़ा ही अच्छा हुनर है कि जो हमारे आसपास घट रहा है, सोचते हैं, सुनते हैं और छोड़ देते हैं और भूल जाते हैं, लेकिन हर्ष उसको लिख देते हैं और इतिहास बनाने के लिए किताबों में संजो देते हैं।
जी।
हर्ष, ये तो लेट लतीफ़ी की बात हुई, पेड़ कटने की बात हुई, मैंने देखा इसमें आपने गणपति बापा मोरिया पर भी लिखा है, क्या है?
जी। उसमें तो मैंने ऐसा लिखा है कि मतलब जो हमारे जो कॉलोनी में भी बैठते हैं तो उसमें कैसे बच्चे चंदा करते थे, उसके बाद फिर जैसे कुछ कुछ जैसे गलत यूज़ भी कर देते थे उस चंदे का, जैसे कभी कुछ खाने पीने में यूज़ कर दिया तो उस पर भी मैंने कुछ लिया है। और उसके बाद फिर जैसे कैसे मतलब वो लोग बैठाते थे, कैसे तैयारी करते थे, कैसे एक एक चीज़ जोड़ते थे, सजाते थे, जो पंडाल है उस पर मैंने लिया है। और उसके बाद फिर विसर्जन कैसे करते थे, लाते कैसे थे, स्वागत, उस पर पूरी एक ऐसी कहानी फ्रेम करी है मैंने।
आज आज की डेट में जहाँ बच्चे अपनी संस्कृति से दूर होते जा रहे हैं, लेकिन अपनी संस्कृति को सजोने का काम हर्ष कर रहे हैं।
गणपति जी सब बिठाते हैं, कुछ फ़ैशन में बिठाते हैं तो कुछ श्रद्धा में बिठाते हैं तो कुछ शौक में बिठाते हैं, लेकिन गणपति जी के बिठाने की विधि चंदे से लेकर विसर्जन तक की हर्ष ने अपनी पुस्तक में संजोई है।
जी।
हर्ष, एक चीज़ और है, जब आप लिखते हो पुस्तक तो सबसे ज़्यादा प्रोत्साहन आपको घर में किससे मिलता है?
प्रोत्साहन तो मतलब देखा जाए तो सबसे ज़्यादा दादा दादाजी देते हैं कि लिखो। अब जैसे मैं कभी गलती भी करता हूँ तो उसको भी सही करते हैं। उसके बाद दादी से भी सुनता था कहानी, मम्मी पापा भी कि हाँ चलो लिख रहे हो सही है, और ऐसा करके सभी मतलब एक तरह से, मगर सबसे ज़्यादा दादाजी से कि सही लिख रहे हो तुम, सही है, ऐसे ही लिखो। जैसे कुछ गलत भी लिख रहा हूँ उसको भी हाँ कि उसको सुधार के कि हाँ ये भी सही है तुम इसको लिखो। करके।
बचपन में दादा दादी कहानी सुनाते हैं, लेकिन कहानी आपके मन में घर कर गई और आपने कहानियाँ लिखना शुरू कर दी।
जी। जी।
आप Bal Sahityakar हैं, छोटे से हैं और छोटी छोटी चीज़ें आपके दिमाग में आती हैं और बहुत छोटे छोटे सरल शब्दों में आप उसको किताबों में लिखते हैं।
जी।
तो आपकी ये कहानियाँ आपके दोस्त, आपके फ्रेंड्स और बाकी बच्चे पढ़ते हैं तो वो आपसे क्या कहते हैं?
मैंने ये सब मतलब स्कूल में भी दी थी, स्कूल में भी मतलब सबके पास है, स्कूल की लाइब्रेरी में भी रखवाई, तो सब वही दोस्त की यही भाई कैसे लिख दिया, सही बता किसने लिखा, तो मैंने फिर उन्हें बताता हूँ कि भाई मैंने लिखा, तो मतलब एक तरह से बड़े खुश होते हैं कि वाह यार भाई तूने बहुत अच्छी लिखी कहानी।
हम हम आपकी किताब में देख रहे हैं हर्ष कि आपको बहुत सारे लोगों ने आशीर्वाद भी दिया है, विशेष दी हैं। कैसा लगता है आपको जब ये बड़े बड़े लोग बड़े बड़े मंचों से आपको आपको लिख कर आशीर्वाद दिए हैं?
बहुत खुशी मिलती है। बाहर से कोई अपने मतलब मेरी किताब में अभी भी बाहर से लेटर आया उदय किरौला जी का, फिर मेरे अभी एक तो भोपाल से कला मंदिर संस्था से सम्मान हो चुका है मेरा इस किताब पे, और एक बाल कल्याण केंद्र ने सम्मान दिया, और एक अभी वहाँ पे उदय किरौला जी की संस्था है अपना नैनीताल में, वहाँ से आया था मगर वहाँ मैं जा नहीं पाया, तो वहाँ पे भी अभी सम्मान का था।
अदय हर्ष सिर्फ भोपाल तक सीमित नहीं है, हर्ष नैनीताल तक सम्मानित करने के लिए बुलाए जा चुके हैं। हर्ष का जगह जगह अन्य अन्य प्लेटफॉर्म पे सम्मान हुआ है। हर्ष को बहुत सारे बड़े लोगों ने आशीर्वाद लिख के भेजा है। हर्ष के माता पिता का आशीर्वाद तो हर्ष के साथ है ही, दादा दादी की कहानियाँ हर्ष के साथ हैं जो आगे बढ़ा रही हैं हर्ष को।
जी।
हर्ष, आपके परिवार में और कौन कौन है?
परिवार में मम्मी पापा हैं और दादा दादी, हम सब तो एक हम साथ ही रहते हैं। उसके बाद फिर बुआ फूफा जी सभी हैं, मतलब मामा मामी सब।
कैसा लगता है जब सब इकट्ठे होते हैं और आपकी लिखी हुई स्टोरीज पे बात होती है?
बहुत अच्छा लगता है। मतलब मैं वो बोलते हैं सुनाओ तो मैं सुनाता भी हूँ, तो वो भी मतलब एक तरह से बहुत सब लोग खुश होते हैं जब सब हम लोग जब सा, साथ में बैठते हैं, तो फिर जब मेरे से पूछते हैं कि अब तुम कुछ सुनाओ, तो मैं अपनी स्टोरी नहीं तो कुछ कविता सुनाता हूँ, तो बहुत मतलब एक
हर्ष, अभी आपको कोई कविता याद है जो आप हमारे दर्शकों को सुना सकें?
अभी मैंने अभी एक मतलब लिख रहा हूँ, स्टार्टिंग की थी दादाजी भी है कि दादाजी आराम करो, लिया प्रभु का नाम करो और रोज़ कहानी मुझे सुनाओ, और मतलब ऐसी ही थोड़ा सा भूल रहा हूँ मैं भी, और एक लाइन और थी उसकी, तो वो भी मतलब अभी लिख ही रहा हूँ मैं अभी। तो जी कविता
तो कविताएँ भी आप लिखते हैं। तो साहित्य जो आप लेखन है उसमें कविता भी आपकी जुड़ी हुई है।
जी।
दादाजी पे आपने लिखा।
जी।
इस पुस्तक में जो आपने लिखी है अभी बाल कहानी संग्रह, उसमें सबसे फेवरेट स्टोरी आपकी कौन सी है?
जी। मेरी सबसे फेवरेट स्टोरी है जैकी की वफादारी, जो एक पूरी एक डॉगी पे लिखी है कि वो कैसे अपने मालिक को बचाता है। मतलब वहाँ उनके घर पे चोरी हो जाती है तो वो चोरी से कैसे मतलब एक तरह से उन हेल्प करता है उनके मालिक को चोर को पकड़ने में।
तो ये ये स्टोरी का आइडिया कैसे आया? ये बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है और नॉर्मली कई बार अखबारों में पढ़ने में आया और टीवी पे भी देखा।
भाई अखबारों से पढ़ने में मतलब जो पढ़ा था जो मतलब अभी चल रहा था उस पर मैंने देख के कुछ सोच के ये स्टोरी लिखी थी।
अगर अगर मैं आपसे कहूँ कि एक मंच पे आपको ये स्टोरी के बारे में कुछ टुकड़ा बताना या सुनाना हो जिससे पूरी स्टोरी समझ में आए, तो कैसे आप?
ये कुछ स्टोरी ऐसी है कि मतलब <clears throat> उनके सब घर वाले एग्री नहीं होते डॉगी को लाने के लिए, तो मगर जो एक लड़का रहता है जिसका नाम है राहुल, तो वो उस डॉगी को ले आता है और वो उसे पालता है, सब करता है। मगर जब वो डॉगी बड़ा होता है तो वो लोग मतलब सब एक शादी में जाए होते हैं, तो वो डॉगी घर पे रहता है, तो वहाँ पे उनके घर में रात को चोरी हो जाती है, तो वो डॉगी कैसे उस चोर को पकड़ता है, कैसे उनकी मदद करता है उस पहचानने में उस चोर को, तो उसी पे मैंने एक छोटी सी कहानी पूरी लिखी है।
तो ये आपकी आपकी पुस्तक की सबसे फेवरेट स्टोरी है।
जी।
इसी पुस्तक में ये तो आपकी फेवरेट स्टोरी हो गई, आपके दादाजी की फेवरेट कौन सी है इसमें?
उनकी लेट लतीफ़ है।
लेट लतीफ़ है, वही जो आपने अपने दोस्त से कहानी सुनी और उस पर लिख डाली।
जी। जी। जी।
तो आ, पापा का क्या मानना है इस पुस्तक को देखने के बाद, जब आपने दादाजी ने और आपने बड़े डिस्कस करके ये स्टोरीज लिखी और जब पापा ने पढ़ी तो उनका रिएक्शन क्या था?
पापा भी बड़े खुश हुए और उनने वही मोटिवेट किया कि अब एक और किताब जल्दी लिखो तुम, और फिर अपन उसको भी प्रिंट कराते हैं और उसको भी फिर उसमें भी सबको।
आपके पापा कौन हैं, क्या नाम है उनका?
पापा आशीष सक्सेना नाम है उनका, और वो मतलब हाँ, वो भी साहित्य से जुड़े हुए लिखते हैं।
वो भी साहित्य से जुड़े हुए हैं। तो मतलब आपकी पहली पुस्तक देखने के बाद उनके अंदर एक्साइटमेंट ऐसा है कि अब जल्दी से दूसरी लिखो।
हाँ, जल्दी से दूसरे लिखो और उसको भी फिर पब्लिश कराते हैं उसको भी सबको।
हर्ष, आप कौन से स्कूल में पढ़ते हैं और कौन सी क्लास में हैं?
मैं अभी ट्वेल्थ क्लास में हूँ, सेंट जोसेफ कोल्ड स्कूल में।
स्कूल में क्या रिएक्शन जब आप पुस्तक लिखते हो, जब स्कूल में पता चलता है कि हमारे यहाँ के स्टूडेंट ने इतना बड़ा काम कर दिया, तो स्कूल के टीचर्स का क्या रिएक्शन रहता है?
स्कूल में मतलब एक तरह से मैं वही सब इससे ही जाना गया था कि मतलब ये लिखता है, और अब इलेवेंथ में मैंने सबको जब दी थी तो सब वही बोलते थे कि ये भी राइटर है एक तरह से, ये भी लिखता है, तो स्कूल में भी यही।
हर्ष से हम साहित्य और कविता पे यूँ ही चर्चा जारी रखेंगे, तब तक के लिए छोटा सा ब्रेक।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज। आप देख रहे हैं दखल न्यूज।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। हर्ष के साथ बातचीत यूँ ही जारी है। हर्ष, साहित्य, कविता, घर का पूरा माहौल, लिखने और पढ़ने वाला, सुनने और सुनाने वाला, कैसा लगता है जब आप घर में रहते हैं और दादाजी कहते हैं हर्ष ये कुछ टॉपिक अच्छा लग रहा है, इस पर लिख कर दिखाओ?
मैं वही <clears throat> जैसे रात को दादाजी अक्सर जब मैं रोज़ रात को जब बैठते हूँ तो दादाजी और हम दोनों जब बात करते हैं तो वो जैसे वो बताते हैं कि आज इस टॉपिक पे लिखो, नहीं तो इस टॉपिक पे कोशिश करो लिखने की, कुछ थॉट्स आए तो वो मेरे को दो, नहीं तो मैं लिखता हूँ, नहीं तो तुम लिखो। तो ऐसे ही हम दोनों की जो चर्चा होती है उसमें जैसे जो जो एक नए टॉपिक आते हैं उसमें फिर जैसे कभी कुछ मैं बता देता हूँ उन्हें कि बाबा अपन ये ले सकते हैं, तो फिर कभी कुछ वो बताते हैं कि अब तुम इसको मतलब एक तरह से जोड़ के इस टॉपिक पे आगे लिखो। तो ऐसे ही हम दोनों मतलब जो छोटे छोटे टॉपिक्स ले लेके एक नई कहानी कविता कुछ।
हर्ष, आपके परिवार का कुछ संस्था भी है, उसके बारे में आप हमको बताओ।
ये हमारे <clears throat> बाल कल्याण एवं बाल साहित्य शोध केंद्र है जो कि भोपाल में जवाहर चौक पर स्थित है। तो उसमें हम हर हर साल उसमें बाहर के और मध्य प्रदेश के सब सब जगह के राज्य के साहित्यकारों का बाल साहित्य के जो बाल पे लिख, बाल साहित्य पे लिख रहे हैं उनका हम सम्मान करते हैं हर। और वो एक संस्था है वर्क बच्चों पे वर्क करती है, जो स्लम एरिया के बच्चे हैं बाकी सब एरिया के बच्चे हैं उन पे उनको लिटरेचर सुधारना, उनका कविता कहानी सिखाना, उन्हें मतलब आदि और भी अदर गतिविधियाँ, डांस हो गया, पेंटिंग हो गई, म्यूज़िक हो गया, ये सब भी उस संस्था में हम सिखाते हैं।
पढ़ाई के अलावा जो स्लम एरिया के बच्चे हैं, जो और बाल पे बाल साहित्यकार हैं, उनको आप प्रोत्साहित,
जी। उनको भी, हाँ, उनको भी मोटिवेट करते हैं।
तो उनका क्या, कैसे उनको मंच कैसे मुहैया कराते हैं आप लोग, क्या करते हैं?
उनको जैसे अब अब वो बच्चे क्या उनना कभी उन्हें माइक पकड़ा, एक मतलब एक जो उनको वो होता है, हाँ, तो उन्हें वही उन्हें मतलब एक तरह से वही पहले की जैसे मेरे साथ है कि पहले वही दादाजी उन्हें अब कोई पोएम देते हैं कि तुम ये पढ़ो माइक पे, फिर वो पढ़ते हैं, उसके बाद फिर बोलते हैं कि अब तुम छः दिन बाद सात दिन बाद लिख के लाना उस पर, तो वो फिर कुछ लिख के लाते हैं, फिर वो सुनाते हैं, फिर उन्हें मोटिवेट करके फिर उनसे जो जो गलतियाँ होती हैं उन्हें थोड़ा सुधार के मतलब फिर उन्हें बोलते हैं कि आप फिर सिक्स डेज सेवन डेज बाद फिर एक कोई लिख के लाओ।
डर होता है जो उनमें नहीं, हाँ,
तो ऐसे करके वो लोग भी लिखना चालू कर दिया उन लोग ने, और मतलब उनने भी काफ़ी दस बारह कविता उन सब बच्चों की भी हो गई हैं।
ये बहुत बड़ी बात है कि हर्ष के दादाजी महेश सक्सेना जी सिर्फ अपने ही पोते को नहीं अपितु हमारे भोपाल आसपास के, मध्य प्रदेश के और बाहर के भी जो लोग, जो छोटे छोटे बच्चे हैं, जो इस ओर आगे बढ़ना चाहते हैं, उनकी भी मदद करते हैं, उनको मंच मुहैया कराते हैं, उनको लिखना सिखाते हैं, उनको बोलना सिखाते हैं।
जी।
हर्ष, हम आपकी पुस्तक पे फिर आते हैं। अभी आपने ये, इसमें कितनी कहानियाँ आपने लिखी हैं?
अभी मैंने इसमें पंद्रह कहानियाँ लिखी हैं, जो कि वही छोटी छोटी हैं कहानियाँ अभी, मगर अगली जो आ रही है उसमें थोड़ी बड़ी कहानी करने का प्रयास कर रहा हूँ कि मतलब अब थोड़ी सी और बड़ी कहानी लेंथ।
आपको क्या लगता है कि छोटी कहानियाँ पढ़ने में ज़्यादा आती हैं, छोटे बच्चे छोटी छोटी स्टोरीज़ पढ़ने में बहुत खुश रहते हैं, बहुत लंबी लंबी कहानियाँ होती हैं तो बोर हो जाते हैं, ऐसा कुछ बच
हाँ, ऐसा होता है क्योंकि छोटी कहानियाँ क्या है मतलब जल्दी ख़त्म भी हो जाती हैं और जल्दी मतलब एक तरह से बाइंड अप हो जाती हैं और मज़ा आता है छोटी कहानी में पढ़ने में। मगर अब थोड़ा सा ट्राई कर रहा हूँ कि कुछ कहानियाँ मेरी बहुत ज़्यादा छोटी हैं तो वह एक तरह से कहानी नहीं लग रही वो, तो अब कोशिश कर रहा हूँ कि उनको जो है वो थोड़ी सी बड़ी कर दूँ तो एक वो रहेंगी शॉर्ट स्टोरीज ही।
एक एक सिंग, सिंगल पैराग्राफ में आपकी कहानियाँ ख़त्म हो जाती हैं, तो आप ये सोच रहे हैं कि इनको बड़ा कर दें।
जी, थोड़ा सा बड़ा कर दूँ।
ये एक एक मैं इसमें देख रही हूँ मेहनत का फल, वो क्या है?
जी। मेहनत का फल तो मैंने एक गाँव के बेस पे लिखा है कि जो एक गाँव में कैसी गतिविधियाँ होती हैं, वहाँ पे पानी नहीं रहता है तो वहाँ पे कैसे लोग कहाँ कहाँ से दूर से पानी लाते हैं, उसके बाद फिर उनके बच्चों को एजुकेशन कैसे दे रहे हैं, और फिर जब उनके बच्चे मतलब टॉप करते हैं तो वो फिर उन मतलब माँ बाप को क्या करते हैं, कहाँ कैसे रखते हैं, उस पर एक ये स्टोरी लिखी है मैंने।
झूठ बोलने की मिली सज़ा,
इस पे तो वही एक
ये तो ये तो ज़रूर आपके आसपास किसी ने ऐसा कुछ किया होगा, झूठ बोला होगा, उसकी पनिश क्या है वो स्टोरी?
हाँ जी, उस पर ही वही एक छोटी सी कहानी लिखी है जो उस पर भी ऐसे ही है कि अ, क्या बोलते हैं, झूठ मतलब कैसे जो अ, बच्चे आजकल बोलते हैं कि हम यहाँ जा रहे हैं और उसके बाद फिर बता के यहाँ का जाते हैं और दूर।
ये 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 बड़ी राज की बात है कि आजकल बच्चे स्कूल और कोचिंग बंक करते हैं और उसके बाद घूमने निकल जाते हैं और घर में झूठ बोलते हैं।
जी। जी।
ये उस तरीके की लिखी हुई स्टोरी लग रही है।
जी।
तो क्या उसमें पनिशमेंट मिली है आपके किरदार को?
उसमें पनिशमेंट ऐसी है कि जब मतलब उनके माँ बाप मतलब उन्हें लगाते हैं कांटेक्ट कि कहाँ हो, तो जब वो बताते हैं कि हम यहाँ हैं और वो रहते और कहीं हैं, तो उनके माँ बाप पहुँचते हैं कि देखने की कहाँ है तो हम इसको लेते चलें, वो जब वहाँ मिलता नहीं है तो फिर उसको फिर से कॉल लगाते हैं तो वो घबरा जाता है, तो घबराने में वो जल्दी आता है, कोशिश करता है कि मैं जल्दी पहुँच जाऊँ, और उसका फिर वो गिर जाता है, एक्सीडेंट हो जाता है। तो फिर उसके माँ बाप एंड में डांटते हैं कि तुमने झूठ बोला ही क्यों।
मतलब सीधा सीधा तरीका यह है कि माता पिता से झूठ बोलने की जो सज़ा थी वो उसको एक्सीडेंट हुआ, उसने जल्दीबाजी की।
जी। हाँ, उसका एक्सीडेंट हो।
ये बात बिल्कुल सच है, कहीं ना कहीं संदेश दिया हर्ष ने कि अपने माता पिता से झूठ मत बोलिए, है ना।
जी।
हर्ष, एक ये है सच्चा मित्र जो बहुत मुश्किल से आज मिलता है।
जी।
<laughs> क्या है?
वो तो मैंने मेरे जो दोस्त ही हैं उन के बारे में ही लिखी है, जो दो तीन मेरे जो बिल्कुल बेस्ट फ्रेंड हैं उनके बारे में ही मैंने कहानी लिखी है।
हर्ष, अभी आप जो बता रहे हो कि आप दूसरी एक पुस्तक लेके आ रहे हो, वो किस बेस पे है, क्या रहेगी उसमें स्टोरी?
जी। उस पर मैंने अभी जो कि लेटेस्ट टॉपिक हो रहे हैं, जो सोशल मीडिया पे मतलब ज़्यादा बच्चे घुसे रहते हैं, बाहर पार्क में नहीं जाते खेलने, बाहर बैठते नहीं है, बाहर कहीं निकलते नहीं है, बस फ़ोन, मोबाइल, लैपटॉप। और उस पर फिर जो कि अभी जो एक ट्रेंड चल गया है सेल्फी का, उस पर मैंने वो कुछ मतलब अभी लिख रहा हूँ धीरे धीरे, तो उस पर भी बस अभी जी जी वही उन कुछ टॉपिकों पे ही अभी तीन तीन चार कहानी।
सेल्फी बहुत खतरनाक हो जाती है, कभी-कभी जान भी ले लेती है। हर्ष, आप सोशल मीडिया पे, व्हाट्सएप और फेसबुक, आप खुद भी इनमें इंटरेस्ट रखते हैं?
मैं हूँ अब मतलब मैं सब में इंटरेस्ट रखता हूँ, मगर मैं इतना है कि मतलब मैं ज़्यादा मेरे को तो एक तरह से बैकग्राउंड भी ऐसा है कि ज़्यादा देखने नहीं देते नहीं, और मतलब एक तरह से कुछ कुछ ना कुछ।
हम्म हम्म। ये बहुत अच्छा है कि घर में बच्चों को दूर रखा जाए लैपटॉप, मोबाइल और इन सब चीज़ों से, जितनी ज़रूरत हो, जितनी आपकी पढ़ाई में काम आ रही हो, सिर्फ उतना इस्तेमाल किया जाए।
जी। जी।
ये जो बदलता परिवेश है, फेसबुक, व्हाट्सएप, सेल्फी, इसमें व्यस्त है, लिखना पढ़ना सबसे बहुत दूर होते जा रहे हैं, दुनिया को बहुत कॉम्पैक्ट कर लिया, एक छोटे से मोबाइल में अपनी दुनिया ले आए हैं, उस पर आप क्या कहो?
जी।
आप बहुत डीप जी रहे हो, आप बहुत खुलकर जी रहे हो। न्यूक्लियर फैमिली में लोग जीते हैं, मदर फादर और एक बच्चा होता है, आप जॉइंट फैमिली में जी रहे हो, कितना डिफरेंस पाते हो दोनों में?
जॉइंट फैमिली में और ऐसे फैमिली में जीना तो मतलब बहुत डिफरेंस है। यहाँ पे अपने सब ऊपर एक एक तरह से केयर पे रहते हैं सब लोग, कि सब एक तरह, अपने को एक आई रखते हैं कि क्या ये क्या क्या कर रहा है, कुछ गलत कर रहा है, कुछ जो जो सही कर रहा है, वो सब पे एक देखते रहते हैं। और सिंगल फैमिली में फिर ऐसा रहता है कि बस लॉक करके चले गए, फिर फ़ोन चला रहा है, कुछ जो भी कर रहा है, कुछ पता नहीं है। तो
हर्ष छोटे से साहित्यकार हैं, सोच बहुत बड़ी है, इसीलिए वो इतने अच्छे लेखक भी बन पा रहे हैं। हर्ष, दादाजी का सपोर्ट, मम्मी पापा का सपोर्ट, बहुत अच्छी आपने कहानियाँ लिखी। इसमें आपने पेड़ काटने से लेके, झूठ बोलने से लेके, मतलब हर चीज़ को बहुत गहराई से लिखा और बताया। आपकी पुस्तक बहुत अच्छी डिज़ाइन हुई है, हर स्टोरी पर आपने उसे कैचिंग एक पिक्चर डाली हुई है।
जी।
तो ये आइडियाज़ कौन लाता है और कैसे आपकी बुक इतनी अच्छे से प्रिंट हो पाती है?
ये मेरे चाचा हैं, सिटी में उनकी शॉप है, जमाल अब्बासी करके, ये सब पूरी उनने एडिटिंग करी है और उनने प्रिंट करी है।
हर्ष, आपने भी बहुत ऊंचे और बड़े सपने देखे और आपकी ये स्टोरी है ऊंचे सपने देखो, ये क्या है?
जी। इसमें मैंने कुछ ऐसा लिखा है, ये तो मतलब एक तरह से मेरे पे ही बेस है कि मतलब कैसे क्या मेरे को क्या करना है आगे की लाइफ में, मेरे को क्या मतलब कौन सा क्या बढ़ना है मेरे को, तो ये मैंने एक तरह अपने पे ही लिखी है और वही उसका टाइटल भी मतलब बुक का टाइटल भी वही दिया है, ऊंचे सपने देखो।
सपने ऊंचे देखोगे तो बहुत बड़ा और बहुत अच्छा कुछ कर जाओगे जो समाज में नाम लिया जाएगा।
जी।
आपकी एक स्टोरी इसमें है स्वच्छता। स्वच्छता के लिए पूरे देश में अभियान चलाया जा रहा है। छोटे बच्चे ज़्यादा अवेयर हैं स्वच्छता को लेकर, बड़ों में उतनी अभी समझ नहीं आई है, बड़े कहीं भी उठा के सड़क पे सामान फेंक देते, लेकिन बच्चे नहीं करते ऐसा।
जी।
ये स्टोरी आपने स्वच्छता लिखी है, क्या था आपकी थिंकिंग?
स्वच्छता पे अभी जो कि अभी चल रहा है मुहिम की हर जगह सफाई चल रही है, हर जगह मतलब सफाई अभियान चल रहा है, हर जगह एक ये वर्क कर रही है। तो इस पर मैंने ऐसी गाँव की स्टोरी ली है कि वहाँ पे फेस्टिवल होता है दिवाली का, तो वहाँ पे जो एंड में जो क्रैकर्स बच जाते हैं जो सब पड़े रहते हैं और वो फिर तालाब में जाके पॉल्यूट करते हैं नदी को। तो ये मैंने उस पर लिखी है कि जो ये सब <clears throat> कुछ बच्चे होते हैं गाँव के, वो रात को तो मतलब क्रैकर सब फोड़ फटाके फोड़ते हैं, उसके बाद फिर सुबह उठते से जो जो वो रहते हैं उनको सबको अलग करके वो फेंक फेंकने जाते हैं। तो यही उस पर कि तो फिर जब वो ऐसा चालू करते हैं तो उनके जो बाकी जो उनके घर वाले होते हैं, बाकी जो उनके दोस्त लोग होते हैं, वो सब लोग भी आते हैं, उनको मदद करते हैं और वो फिर पूरा ऐसा साफ़ सफाई करते हैं। और उसके बाद फिर वो गाँव मतलब एक तरह से न, जो नदी है वो वो भी पॉल्यूट नहीं होती और बाकी सब।
हर्ष छोटे से साहित्यकार हैं, लेकिन उनकी सोच बहुत बड़ी है। उन्होंने अपने आसपास में घटने वाली घटनाएँ और आप अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी से जुड़ी चीज़ों पर कहानियाँ लिखी हैं, लेकिन उन्होंने एक बड़ी कहानी जो आज के सोच पर डिपेंड करती है, बेटा और बेटी समान है, आपने वो भी लिखा है।
जी।
क्या है?
इसमें वही है कि <clears throat> जैसे कुछ जैसे बेटियों को वो नहीं रहता कि तुम यहाँ नहीं जाओगी, तुम वहाँ नहीं जाओगी, उस पर लिखा है। और ये भी अभी लिंक करके लिखा है कि जैसे कुछ लोग मना करते हैं कि यहाँ आपको नहीं जाना और बेटों को जैसे छूट रहती है, तो वही उसमें एक वही बेटी का रोल दिया है कि वो ऐसे बोलती है कि मैं क्यों नहीं जा सकती, तो उस पर भी ये टॉपिक ऐसा लिया है।
आ, आप आपके घर में भी आपकी छोटी बहन है, तो ऐसा कभी हुआ कि आपको किसी चीज़ को ज़्यादा करने के लिए मोटिवेट किया जाता हो, बहन को नहीं?
जी। नहीं, ऐसा तो कभी नहीं हुआ, मगर जैसे वो छोटी है तो उसको मतलब थोड़ा सा ज़्यादा कि नहीं मतलब
मतलब हर्ष के घर में उल्टा है, बेटों को बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन बेटी को बहुत ज़्यादा बढ़ाया जाता है।
जी।
एक छोटी होने का भी उसको महत्वपूर्ण स्थान मिलता है, दूसरा बेटी होने का भी, है ना?
जी। जी।
तो वो आपके घर के शायद ऐसे संस्कार हैं जिसकी वजह से आप बेटी को समान रूप से देख पाते हैं।
जी।
आगे क्या सोचा है कि जो आप स्टोरीज लिखेंगे तो उन स्टोरीज में ख़ास तौर पर क्या चीज़ ऐसी होगी जो लोगों को एकदम कैचिंग रहेगी?
अभी तो मैं जो कोशिश कर रहा हूँ वो अभी वही अभी जो लेटेस्ट टॉपिक चल रहा है सोशल मीडिया, उस पर मैं अभी काफ़ी वर्क कर रहा हूँ, उस पर मैं स्टोरी अभी लिख रहा हूँ। और बाकी <clears throat> कुछ मैंने अभी जो कि अभी जल संरक्षण, जो पानी की अभी मुसीबत चल रही है, पानी नहीं आ रहा है, तो एक उस पर भी मैंने अभी सोचा है, दो टॉपिक मैंने अभी लेके चल रहा हूँ मैं।
हर्ष, ये क्या आया दिमाग में कि सूरत से कुछ नहीं होता?
ये तो
<laughs> ये बहुत अच्छा भी है और लोगों को मोटिवेट करने के लिए बहुत अच्छा है। कुछ लोगों को ये लगता है कि हमारी शक्ल सूरत नहीं है इसलिए शायद हमसे सामने वाला बात नहीं करता या हम सक्सेस नहीं हो पा रहे हैं, लेकिन आपने लिखा सूरत से कुछ नहीं होता।
ये भी मतलब स्कूल में जब मैं छोटा था तो होता था कि मतलब एक ऐसे हमारा दो, दोस्त था तो हम सब उसको चिढ़ाते थे कि अरे ये तो कैसा है, अजीब सा दिखता है।
और <clears throat> मतलब वो पढ़ाई में बहुत अच्छा इंटेलिजेंट था तो वो हर बार मतलब टॉप करता था। तो मैंने एक उसको ही लेके लिखी है कि मतलब जो ये लोग जो सब दोस्त लोग चढ़ाते थे कि वो ऐसा है, वो वैसा है, उससे बात मत करो, गंदा दिखता है, वो काला है। तो एक उस पर ही लेके लिखा है कि वो मगर वो टॉप करता था, पढ़ाई में हमेशा इंटेलिजेंट था। तो ये उस पर ही एक कहानी बनाई है।
हर्ष का दिमाग और आंखें चारों तरफ चलती हैं, वो किसी चीज़ को छोड़ते नहीं और हर चीज़ को स्टोरी में कैसे डेवलप करें और लोगों की कैसी आंखें खोलें, लोगों जो ना समझ लोग हैं जो सूरत पे जाते हैं सीरत पे नहीं, उनकी आंखें खोली हैं हर्ष, हर्ष ने इस आ, कहानी के थ्रू।
जी। जी।
हर्ष, इसमें एक चीज़ मैं देख रही हूँ, चाय वाला। हमारे प्रधानमंत्री जी को इस बात से कहा जाता है कि चाय वाले, और आपने लिखा है चंदू चाय वाला, क्या है ये?
ये कहानी तो ऐसी थी, ये मतलब मेरी फेवरेट भी है और ये ऐसी थी कि मतलब एक बच्चा रहता है, वो पढ़ने में बिल्कुल इंटेलिजेंट नहीं रहता। तो उसके घर वाले उसे बोल देते हैं कि अब जाओ तुम, हम भगा देते हैं। वो बोलते हैं कि अब तुम अपने पैरों पे खड़ा होके दिखाओ हमें। तो वो जाता है शहर में, तो वहाँ पे वो अपने एक दोस्त से ठेला खरीदता है और उस ठेले पे वो धीरे धीरे चाय का क्या मतलब एक तरह से स्टॉल टाइप लगाता है। तो उसका धीरे धीरे चलने लगता है बहुत। तो जब उसके मम्मी पापा मतलब शहर आते हैं देखने कि हमारा बेटा क्या कर रहा है, तो उस टाइम तक उसकी एक शॉप खुल जाती है। तो जब वो देखते हैं कि अरे वाह, इसकी शॉप खुल गई, तो बहुत खुश होते हैं और उसको फिर गांव में वापस ले जाते हैं। तो ये कहानी कुछ ऐसी लिखी थी।
मतलब अगर ठान ले तो कुछ भी किया जा सकता है, जैसे हर्ष ने ठान लिया है कि वो एक सक्सेस साहित्यकार बनेंगे।
जी।
हर्ष को दखल न्यूज़ की तरफ से भी हम विशेष आशीर्वाद देंगे कि हर्ष नाम रोशन करें अपने शहर का, अपने भोपाल का, अपने प्रदेश का। हर्ष की कहानियाँ हम यूं ही पढ़ने को मिलती रहें और जिससे हमारे आसपास जो छोटी-छोटी घटनाएं हैं उनके बारे में बहुत अच्छी सी स्टोरी में हमको समझ में आए, जान सके। हर्ष, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे स्टूडियो में आए।
Thank you.
इस तरीके की प्रतिभाएं हम आपके सामने लाते रहेंगे। आप देखते रहिए दखल न्यूज़।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।